एम पॉक्स, जिसे WHO ने ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है 14 अगस्त 2024 को, यह एक बीमारी है जो ऑर्थोपॉक्स वायरस से फैलती है, जो स्पेशली ह्यूमंस के अंदर और बाकी सारे मैमल्स के अंदर कम्युनिकेशन से फैलती है, टच से फैलती है। इसे WHO ने ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है और ये एक न्यू वेरिएंट, पहले सबसे पहले तो ये 1970 के अंदर देखने को मिली थी, बट अभी हाल ही में इसका एक new variant clade one M pox जो है वो डिटेक्ट हुआ है और ये खासकर अभी फैला हुआ है अफ्रीका के अंदर और ये अफ्रीका के अंदर बहुत तेज़ी से फैल रहा है, इसीलिए WHO ने इसे ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है। और हाल ही में एम्स ने एक प्रोटोकॉल रिलीज़ किया है इस बीमारी से लड़ने के लिए, इस बीमारी से तैयार रहने के लिए कि किसी भी तरीके से यह बीमारी जो है वो इंडिया में ना फैले। इसलिए हाल ही में एम्स ने एक एसओपी रिलीज़ किया है जिसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो उसने बताए हैं, ताकि सारे के सारे डॉक्टर्स, सारे के सारे एम्स और हॉस्पिटल जो हैं वो इस बीमारी के पेशेंट से निपटने के लिए तैयार रहें। तो देखते हैं कि कौन-कौन से प्रोटोकॉल जो हैं या कौन-कौन से की पॉइंट्स जो हैं वो इस प्रोटोकॉल के अंदर बताए गए हैं। सबसे पहला तो initial assessment and triage. Initial assessment का मतलब होता है कि जो भी हॉस्पिटल है उसमें इमरजेंसी डिपार्टमेंट होते हैं, तो वहाँ पर जैसे ही कोई भी पेशेंट आ रहा है जिसमें सिम्टम्स दिख रहे हैं, सिम्टम्स बताती हूँ कि कौन-कौन से सिम्टम्स जो हैं वो एम पॉक्स के अंदर दिखाई देते हैं। तो जैसे ही कोई पेशेंट आता है जिसको फीवर है, जिसको रैश है, यानी कि कुछ रैशेज जो है वो स्किन पे दिखाई दे रहे हैं, और उसकी कोई हिस्ट्री हो जिसके अंदर कंफर्म्ड एम पॉक्स पेशेंट के वो कनेक्शन में आया हो, तो ऐसे पेशेंट को इमीडिएट असेसमेंट देना है, इमीडिएट उनको देखना है। दूसरा प्रोटोकॉल जो उन्होंने बताया है अपने एसओपी के अंदर कि सिम्टम्स टू आइडेंटिफाई एमपॉक्स, कि कौन-कौन से सिम्टम्स को देख करके आप एमपॉक्स के पेशेंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो वो सिम्टम है, सबसे पहला तो उस पेशेंट को अगर फीवर है, दूसरा अगर उसका हेडेक हो रहा है यानी कि सिर में भयानक सा दर्द हो रहा है, उसके मसल्स में पेन हो रहे हैं यानी कि हाथ और पैर सारे पेन कर रहे हैं, उसका स्पेशली बैक पेन हो रहा है, और मेन सिम्टम जो इसका आता है कि उसका स्वोलन लिम्फ नोड है, यानी कि जो इसके अंदर हम लोगों ने देखा था जैसा इस हाथ में और इस पैरों में दिखाई दे रहा है इस बच्चे के कि कुछ इस तरीके से स्वोलन लिम्फ यानी कि हमारे हाथ पैरों पर हमारी बॉडी पर फपोले से नज़र आते हैं, तो उन्हें हम लोग बोलते हैं स्वोलन लिम्फ नज़र आ रहे हैं। उन्हें ठंडी लग रही है यानी कि चिल अगर हो रही है, और डिस्टिंक्टिव यानी कि अलग तरीके के स्किन के अंदर धब्बे धब्बे नजर आ रहे हैं। तो अगर कोई भी पेशेंट इन सब सिम्टम्स के साथ में नजर आता है तो उन्हें इस डिजीज के अंदर कंसिडर किया जाएगा, यानी कि उसे एम पॉक्स का पेशेंट जो है वो कंसिडर कर दिया जाएगा। तो ये सभी सिम्टम्स देख करके हॉस्पिटल में इमरजेंसी डिपार्टमेंट के जो डॉक्टर हैं वो इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट उन्होंने बताया उस प्रोटोकॉल के अंदर कि उन्हें इमीडिएट आइसोलेशन में लेना पड़ेगा, यानी कि उन्होंने ये बताया है that patient suspected of having mpox must be promptly isolated to prevent the spread of the virus. ये सेम उसी तरीके का है जैसा कोरोना वायरस में था। कोरोना वायरस के दौरान भी हमें दूरी बनाए रखने के लिए कहा जा रहा था, तो सेम उसी तरीके से कहा जा रहा है कि अगर कोई पेशेंट एम पॉक्स से डिटेक्ट होता है तो उसे दूरी बनाए रखना है, उसे आइसोलेट होना पड़ेगा ताकि ये डिजीज जो है वो आगे ना फैले। साथ ही साथ उन्होंने ये बोला है कि एम्स जो है वो बाकी दूसरे हॉस्पिटल के साथ में भी कोऑर्डिनेट कर रहा है और ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो उन हॉस्पिटल तक पहुंचा दी गई है कि किस तरीके से उसे आइडेंटिफाई किया जाना है और किस तरीके से उसे आइसोलेटेड रखना है। नेक्स्ट प्रोटोकॉल में ये बताया गया है that integrated mpox surveillance as a part of the protocol AIIMS said that any suspected case should be reported to the integrated disease surveillance programme IDSP, यानी कि जैसे ही कोई भी केस रिपोर्ट होता है उसे इंटीग्रेटेड डिजीज सर्विलेंस प्रोग्राम के अंडर कंसिडर करना है, उसे रिपोर्ट करना है। साथ ही साथ एक कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है 8745011784। इस पे कोई भी एमपॉक्स पेशेंट अगर डिटेक्ट होता है तो वो उसकी जानकारी इस नंबर पर दे सकता है। जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन या जल्दी से जल्दी जानकारी जो है वो उन्हें आईडीएसपी तक पहुंचानी है ताकि आगे और ये डिजीज जो है वो ना फैले। नेक्स्ट प्रोटोकॉल के अंदर उन्होंने ये बताया है कि एम्स ने 24/7 आवर्स एम्बुलेंस फैसिलिटी जो है वो इस डिजीज से निपटने के लिए तैयार रखी है। AIIMS said suspected mpox patient should be referred to the Safdarjung Hospital for advanced evaluation and treatment. यानी कि सफदरजंग हॉस्पिटल में उन्हें रेफर कर दिया जाएगा ताकि उन्हें अच्छे से और इलाज मिले और उसका ट्रीटमेंट जो है वो जल्दी से जल्दी हो सके। साथ ही साथ AIIMS has designated a specific ambulance, उन्होंने एक अलग से ही एम्बुलेंस तैयार रखी है और ये एम्बुलेंस फैसिलिटी जो है वो 24/7 आवर्स आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेगी अगर कोई भी केस डिटेक्ट होता है तो। और ये एम्बुलेंस जो है वो स्पेशल केयर के साथ में होगी ताकि कोई भी डिले ना हो पेशेंट्स को हॉस्पिटल तक पहुंचाने के लिए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है that PPE for medicos is already ready, मतलब सभी मेडिकल स्टाफ जो उस एमपॉक्स पेशेंट को ट्रीट करने वाला है उनके लिए पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट जो होता है वो ऑलरेडी एम्स में रेडी है, ताकि ये डिजीज जो है वो उन तक ना फैले जो एमपॉक्स पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं। तो ये सभी जो हैं वो एम्स ने प्रोटोकॉल रिलीज किया है एसओपी के अंदर, ताकि ये एमपॉक्स नामक बीमारी जो है वो इंडिया में ना फैले। वो अपने प्रोएक्टिव स्टेप्स के साथ में रेडी है। आप भी अपने आसपास में ध्यान दीजिएगा और अपने आप को बचा करके रखना है, क्योंकि ये डिजीज़ जो है वो बच्चों में, बूढ़ों में और ऐसे लोगों में जिनका इम्यून सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा स्लो है या वीक है, उनके अंदर आसानी से ये फैल जाता है। तो एम्स तो रेडी है, आप भी इस डिजीज से निपटने के लिए रेडी रहिए और अपने आप को सेफ रखिए। Stay healthy and stay happy.